एक टीचर जो 40's में थे उनका अपने स्टूडेंट के साथ अफेर हो जाता है प्रॉलम तब आया जब यह बाद लोगों को पता चलने लगे अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मुवी Carried Away यह 1996 के एक ड्रामा हॉलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको यह वीडियोच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब भी नग्स दरीगे एक्स्वेशन स्टार्ट करते हैं हमारे मुवी का में क्यारेटर जिसका नामे जोसेफ इसे बच्पन में पेर में चोट लग गई थी इस वज़े से लंगडा कर चलता है अब उसके एच 46-47 है वो अभी अपनी मदर के साथ रहता है क्योंकि उसकी तबियत बहुत ही खराब रहती है नेकसिन में हम देखते हैं कि जोसेफ एक टीचर है और टाउन के स्कूल में बढ़ाते थे अभी अभी उन्हें पता चला था कि सेमिस्टर खतम हो जाने के बाद टाउन की स्कूल बंध हो जाने वाली है अब सारे बच्चों को एजुकेशन के लिए 50 किलोमेटर ड्राइव करना पड़ेगा आज स्कूल में और एक निउस्टूडर ने जाइन किया जिसका नाम था कैथरीन कैथरीन एक बहुत ही ब्यूटिफुल से लड़की थी और सब लोग उसे ही देखते रहे गए जोसेफ के एक गल्फेंट थी जो उसी के स्कूल में काम करती थी इसका नाम था रोजली रात में हम रोजली के घर पर उसे डिनर करता हो देख सकते हैं रोजली का बेटा है जोसेफ का स्टूडरंट है यह दोनों बात कर रहे थे कि अब स्कूल बन होने वाला है तो उन्हें सीटी में जॉब मिल सकता है पर यह ओफर एकसेप्ट करने के लिए रोजली रेडी नहीं थी इतना जादा वो ट्रैवल नहीं कर सकती जोसेफ को भी पता नहीं था कि अब वो नेक्स्ट क्या करेगा रोजली ने कहा कि मेरे फार्म पर तुम फार्मिंग कर सकते हो पर जोसेफ को इतना अच्छा नहीं लगता यह दोनों छे साल से एक साथ थे तो रोजली वरी करती है क्या जोसेफ सचमुझ में उससे शादी करेगा जोसेफ कहता है कि प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाना वो उसे प्यार तो बहुत करता है पर कमिट्मेंट से डरता है अगली दिन हम रोजली के बेटें जिसका नाम है रोबर्ट इसको कैथरीन के साथ बात करता है देख सकते है कैथरीन उसे पुछते हैं कि जोसेफ तुमारे फादर है रोबर्ट ने खाए कि सिर्फ मेरी मदर और उनमें चक्कर चल रहा है स्कूल ख़तम हो जाने के बाद कैथरीन अपने फादर के साथ जोसेफ के यहाँ पर आई कैथरीन इतने जल्दी अपने होश को छोड़ने के लिए रेडी नहीं थी थोड़ा टाइम वे उसे राइड करना चाती थी उसके फादर को जड़ा लेट हो रहा था तो जोसेफ कहता है मैं उसे घर छोड़ दूँगा आप वरी मत कीजिए फादर के जाने के बाद कैथरीन जोसेफ से पुछती है कि अगर मैं यहाँ पर रोज आई तो क्या आपको कोई प्रॉल्म है जोसेफ कहता है कि दुम जब चाहो तब आ सकती हो कैतरीन ने कहा कि आप बहुत अच्छे टीचर हो जोसेफ ने कहा कि मेरा लास्ट येर है इसके बाद मैं टीचिंग नहीं करूँगा कैतरीन बुछती है कि आप दुसरा क्या करोगे जोसेफ को इसका आंसर पता नहीं था जोसेफ के एक होबी भी थी हंटिंग करना एक दिन हंटिंग करकर वो वापस आया तो उसके मदर को देखने के लिए डॉक्टर आय हुए थे मदर को कैंसर है तो उसके बाद जादा टाइम अब बचा नहीं है जोसेफ ने अगर अपनी मदर की फिर से टीटमेंट करवाए तो सिर्फ दो-तीन मेहने और जिंदा रहेगी मदर को इतनी जादा तकलिफ हो नहीं देना चाहता अगली दिन स्कूल में बढ़ा कर जोसेफ जब घर पर आया तो कैथरिन वहाँ सोई हुई थी उसे बात करती है इस जगा के बारे में पूछने लगती है जोसेफ जब अंसर कर रहा था तो कैथरिन अपने कपड़े निकालने लग गए ये बात उसे बहुत गलत लगी और वो यहाँ से चला जाता है जरा आगे जाकर उसने अपना माइंड चेंज कर लिया उसने बापस आकर कहा हमें अफेर करना चाहिए इसके बाद ये दोनों इंटिमेंट हो गए जोसेफ कैथरिन से बुछता है कि मेरे पहले तुमारे और भी बॉइफरेंड्स थे कैथरिन ने कहा कि आफकोर्स थे पर तुम मुझे बेस्ट लगे अगली दिन जब जोसेफ रोजली के साथ था तो इसी situation के बारे में सोच रहा था रोजली बुछती की क्या हुआ तो जोसेफ कहता है मैं पूरी लाइफ तुमारे प्यार में रहा हूँ रोजली को बाद अच्छी लगती है आजा सीटी के स्कूल के साथ इनकी मीटिंग थी इस मीटिंग में डिसकस हो रहा था कि जिन टीचर के बास प्रॉपर एजुकेशन है वो जाकर सीटी में पढ़ा सकते है जोसेफ के बास कोई भी डिगरी नहीं पर बहुत सालों से वो पढ़ा रहा था उसके पास experience है फिर भी ये बात जादा matter नहीं करती है वो उसे जाब नहीं देते तो जोसेफ भी उन्हें गालिया देकर वहाँ से निकल आया रात में रोजली ने जोसेफ से पूछा कि अब टाइम आ चुका है तुम्हें मुसे शादी कर लेनी चाहिए जोसेफ ने कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ खुश करना चाहता हूँ रोजली कहती है मैं खुश हूँ पर जोसेफ कहता है कि तुम्हारे एक सजबंड से जादा खुश हो रोजली इसे आंसर नहीं करती इस बात से दोनों बहुत अपसेट हो गए थे अगली दिन जोसेफ की मदर को देखने के लिए फिर से डॉक्टर आये हुए थे तो जोसेफ से कहते है कि कैथरिन के फादर भी एक बहुत अच्छे हंटर है वो गह रहे थे कि उन्होंने वुल्फ देखा जादे जादे डॉक्टर अपनी गण जोसेफ को देखर जाते है अब वो ओल्ड हो चुके थे तो जोसेफ को हंट करने के लिए काम आएगी अगली दिन स्कूल से वापस आते वाग जोसेफ ने उसी वुल्फ को नोटिस किया वो जब घर पर आया तो कैथरिन उसका अल्डेडी वेट कर रही थी तो वो हमेशा उसके पास आ जाती और यह अपना अफेर कंटिनू करते मदर जोसेफ के लिए वरी करती थी पर जोसेफ ने कहा कि मैं ठीक हूँ आजकल वो बहुत ही खुश था पर फिर भी मदर ने आकर उसे बात की वो कहती है रोजली मेरे पास आई थी उसने मुसे बात की कहा तुम उसे शादी नहीं कर रहे क्या तुम मेरे मरने का वेट कर रहे हो जोसेफ कहता है कि मेरा अब जॉब नहीं रहेगा योसे प्रॉवाइड कैसे कर सकता हो उसके साथ शादी कैसे कर सकता हो मदर कहती कि तुम ऐसा कुछ भी मत सोचो मेरे गुजर जाने के बाद तुमें हाउस सेल कर सकते हो रोजली की लैंड है जहाँ अपर तुम फार्मिंग कर सकते हो जोसेफ के पास एक बड़ा सा कॉइन का पॉट भी था जिसमें बहुत सारे पैसे थे तो मदर कहती है अगर तुम उन्हें सेल करतो तो एक अच्छा हनीमून भी अफोड कर पाओगे अपनी लाइफ को तुम बेटर बना जोसेफ को भी बात अच्छी लगती है नेकसिन में जोसेफ सब को पोईटरी करना सिखा रहा था इसमें कैथरिन को उसने एक पेंटिंग को डिस्क्राइब करने के लिए कहा उसे कहती है कि किसी चीज़ को फिल करने के लिए आप उसे एक्सप्रियंस करो ऐसा जरूर ही नहीं होता यह जब सब वो बता रही थी तो रोजली यहाँ पर आकर जाती है जोसेफ इसे ज़रा ओकोड हुआ था सब लोग अपनी पोईटरी सबमीट करते है तो कैथरिन ने अपनी पोईटरी में लिखा था कि अभी के अभी मुझसे मिलो स्कूल से घर आते वक्त वो जोसेफ की गाड़ी में ही आई जोसेफ उस पर गुस्सा था कहता है स्कूल में मेरे साथ फ्लर्ट मत किया करो जब कैथरिन ने उसे इतना अर्जनली बुलाया तो डर गया था इसायद कैथरिन प्रिगनन्ट है कैथरिन गहती के ऐसा कुछ भी नहीं है वो जोसेफ फिर भी डर रहा था तो उसे चिडाने के लिए उसने हा कह दिया गाड़ी रोक कर जोसेफ बाहर आ किया वो असने लग की और कहती है कि इस सिर्फ एक मजाग था जोसेफ गुसे में कहता है अब मैं तुम्हारे पास कभी भी नहीं आऊंगा कैथरिन वैसे ही रोड पर उसे रिजाने लग गए घर आकर ये दोनों इंटिमेट हो जाते है एक दिन सुबा सुबा जोसेफ किया कैथरिन के फादर आए वो गहता है मैंने सुना तुम भी एक हंटर हो क्यों ना हम दोनों हंट करने के लिए जाए हंट पर आने के बाद कैथरिन के फादर ने जोसेफ से का जब मुझे जरूरत होती है मैं उतना ही हंट करता हू फादर कहते कि मुझे एक दिन लगा था कि मैंने कायोटी देखा वो बहुत ही इंटरस्टिंग एनिमल होते है वो हमेशा उनके जरूरत से ज़ादा हंट करते है अगर हम उनकी हंटिंग करें तो डिजर करते है यहां इस सीन का कायोटी का रिफरंस डारेकली जोसेफ के साथ है कैतरिन के फादर ने और कहा क्यो एनिमल एक कुट्टे की तरह ही है यह सारी बाते जोसेफ है महसुस कर रहा था वो डरता है कि अगर कैतरिन के फादर रुको उसके बारे में पता चला तो उसका क्या हाल करेंगे आज कल अब जोसेफ की मदर की हालत और भी ज़रा खराब होने लग गई थी जोसेफ ने नोटिस किया था कि कैथरिन और रॉबर्ट एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स बन गए कैथरिन ने जोसेफ से पुछा क्या तुम रोजली के साथ शादी करने वाले हो जोसेफ कहता है कि हमारे बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए तो कैथरिन ने बात उसे प्रॉमिस करती है यह जब intimate हुए तो उन्हें एक साथ डॉक्टर ने देख लिया फिर डॉक्टर के साथ जोसेफ बात करता है डॉक्टर ने उसे कहा कि तुमने जो भी क्या यह बहुत ही ज़ादा स्टूपीड है इससे तुमें कुछ भी नहीं मिलेगा जोसेफ कहता है कि मुझे मज़े आ रहे थे उसने अपने पूरी लाइफ में इस तरीके से कोई भी रिस्क नहीं लिया था और अब उसे मज़ा आने लग गया था वो जो भी कर रहा है इस बात को regret नहीं करता एक दिन जोसेफ और रोजली चब कैफे में आए तब वहाँ पर कैफेरिन और रोबर्ड भी खेल रहे थे इन दोनों को साथ देखकर कैफेरिन रोजली के पास आई और कहती है आपका वेटा बहुत ही स्मार्ट है पर आज के लोग ज़रा डिप्रेस रहता है जोसेफ और तुम शादी करने वाली हो ये बात उसे अच्छी नहीं लगती जोसेफ ने कैफेरिन से कहा कि तुम इसके बारे में जादा वरी मत करो हमारा हम देख लेंगे इसके बात जब जोसेफ रोजली को उसके घर पर छोड़ने के लाया तो रोजली उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर जोसेफ उसे मना कर देता है जोसेफ ने उसे यही कार में इंटिमेट होने के लिए कहा पर रोजली इस बात से मना करती है तो जोसेफ ज़रा गुसे में घर पर चला कया रागत में जोसेफ के साथ उसकी मदर बात करती है कहती है mais सब कर कहा रही हूँ मदर को कैतरीन और जोसेफ के बारे में पता था जोसेफ कहता है कभी-कभी बोरी चीज़े करना भी बहुत फन होता है मदर भी फिर इस बात को जादा सीरिसली लेती नहीं आज रात बहुत बारिश हुए जोसेफ डारेकली रोजली के पास बहुच गया उसे अपनी सारी फ्रस्टेशन बदा देता है वो गहता है हम दोनों की रिलेशन्शिप में पैशन ही नहीं है जो भी चीज़े हम करते हो बहुत ही जादा बोरिंग है मैं तुमारे साथ अलग-अलग प्लेसेज घुमना चाहता हूँ जैसे तुम अपने एक साजबन के साथ थी उसी तरीके से मज़े करना चाहता हूँ उनकी बोरिंग रिलेशन्शिप से तंग आ गया था एक्च्वल में जोसेफ जब 18 साल का था तब से रोजली से प्यार करता है पर रोजली जोसेफ के फ्रेंड के साथ थी उसी के साथ उसने शादी की थी उसका हाजबन फिर वार में चला गया और उसकी डेथ हो गए जोसेफ अपनी पूरी लाइफ रोजली को अपने फ्रेंड के साथ देखता आ रहा था वो हमेशा उनसे जेलस होता अब जब रोजली उसके साथ थी तो हमेशा एक लाइफ जो उसके साथ उसने इमेजिन की थी यह वो जीना जाता था यह सारी बाते रोजली को बताने के बाद तोनों इंटिमेट हो जाते हैं आज रात ही जोसेफ की मदर की डेथ हो गए फ्यूनरल पर कैथरीन भी आई हुई थी सारे लोगों ने जो भी लेटर से लिए थे इन्हें रोजली आंसर कर रही थी इसमें उसने कैथरीन का लेटर पड़ा इससे उसे पता चल गया कि जोसेफ और कैथरीन में अफेर है वो बहुत जादा गुसा हो जाती है उसने जोसेफ से कहा मैंने मेरी पूरी लाइफ तुमें दे दी और तुमने ये क्या किया जोसिफ कहता है कि तुम्हारी वज़े से मेरे बहुत सारे साल बर्बाद हो गए थे मेरे यंग यर्स मुझे फिर से जीने थे इस बात पर और भी जादा अपसेड होकर वो चली गई रात में कैथरिन जोसिफ से मिलने के लिए आती है उसने कहा कि तुम मुझे शादी कर लो पर जोसिफ उसे मना कर देता है उसने कहा कि मैं रोजली से ही प्यार करता हूँ कैथरिन ने कहा कि तुम्हें इसके लिए भुगत ना पड़ेगा फिर जोसिफ रोजली को मनाने के लिए उसके घर पर गया वो गहता है कि मैं सिर्फ तुम्हारे पास रहना चाहता हूँ तुम मुझे कैसा भी टीट करो मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा वो रात बर यही काउच पर सो जाता है अगली दिन जोसेफ के फ्रेंड डॉक्टर रोजली को समझाने के लिए उन्होंने कहा कि लड़की बहुत यजीव है जोसेफ ने भी गल्दी कर दी वो तुम्हें उसे माफ कर देना चाहिए रोजली बहुत रोदी है पर अब तक उसने जोसेफ को माफ नहीं किया रोजली का बेटा हमेशा चाता था कि रोजली और जोसेफ का ब्रेक अब हो जाए तो खुश था वो स्कूल में जोसेफ से बुच्छता है कि मेरे फादर कैसे थे वो हमें छोड़कर क्यों के उन्हें तो गवर्मेंट ने आर्मी जोईन करने के लिए कंपल सेरी भी नहीं किया था जोसेफ कहता है तुम्हारे फादर मुझसे हर काम में बेटर थे वो मेरे सबसे अच्छे बेस फ्रेंड थे पर इस ताउन से हो तंग आगे थे इसी वज़े से यहां से हो चले के जाते जाते रौपर्ट जोसेफ से कहकर जाता है कि आज रात तुम्हारे पास कैथरीन के फादर आने वाले है ये बात सुनकर जोसेफ बहुत ही ज़दा डर गया उसने अपनी गन में गर निकाली और घर में हो छुप जाता है कैथरीन के फादर आने के बाद उससे कहते है तुम यहां कर कह रहे हो मैं सिफ तुम से बात करना चाहता हूँ फादर ने कहा कि कैथरीन ने सीटी में भी यही सारी चीज़े की थी इसी वज़े से हम उसे यहां लेकर आये थे कैथरिन कह रही थी तुम उसे शादी करने वाले हो वो जोसेफ कहता है कि मुझे शादी नहीं करने वाला वो एक अच्छे लड़के को डिजर्व करती है कैथरिन के फादर ने कहा कि उसने तुमें भी फसाय हुआ है ये बात अब तक तुमने रियलाइज नहीं कि ये सब कहे कर वो यहाँ से चले गए रात में कैथरिन जोसेफ से मिलने के लाई वो गहती कि तुम मुझे से शादी क्यों नहीं करते जोसेफ ने कहा कि हम दोनों में एज डिफरेंस बहुत जादा है तुम्हें किसे बहुत अच्छे लड़के से शादी करनी चाहिए वो इसे कभी भी खुश नहीं रख पाएगा हम दोनों ने बहुत अच्छा टाइम एक दुसरे के साथ स्पेंट किया मैं इसे जादा अब कंटिनू नहीं करना चाहता कैथरिन हर्ट हो गए वो गहती है मैंने कुछ बुरी चीज़ की है बाहर अचानक से जोसेफ ने नोटिस किया कि आग लग चुकी है उसके सारे अनिमल्स के घर को कैथरिन ने आग लगा दी थी वो उन्हें बचाने की कोशिश करता है और इसमें कैथरिन का होस जलकर मर गया जोसेफ ने फूचा कि तुम ने ऐसा किया क्यो कैथरिन कहती कि मुझे लगा था तुम उन्हें बचा लोगे इसके बाद उसके लाइफ से चली की अब जोसेफ डिसाइड करता है कि सब चीज़े छोड़ कर वो रोजली के पास जाएगा उसने अपना कौाइन कलेक्शन सेल कर दिया रोजली के साथ शादी करकर उसके साथ यो वर्ल्ल देखना चाता था रोजली जोसेफ से कहती है कि मुझे पता था कि तुम उसे प्यार करते हो पर इतने साल में तुमें इग्नॉर करती रही जो भी जोसेफ ने किया ये उसे अपनी गलती भी लगती थी वो से कहती है कैतरिन के साथ तुम्हें कुछ भी कमिटमेंट नहीं करनी थी इसी वज़े से तुम उसके साथ थे जोसेफ कहता है कि शायद ऐसा हो सकता है पर मैं पूरी लाइफ तुम्हारे साथ भी ताना चाहता हूँ लाइफ में आगे के सारे अडवेंचर तुम्हारे साथ में देखना चाहता हूँ कैतरिन अभी हाँ से चली गई तो रोजली को भी जादा प्रॉलम नहीं था वो भी जोसेफ के साथ ही रहना चाहती थी और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलिएगा हम फिर सी मिलेंगे और एक नमयू के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया